हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं एक बार दोबारा से आपके अपने चैनल विवेक राणा स्टॉक्स पर दिल से। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल को दबाना ना भूलना ताकि आप हमारे सभी के सभी नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओ सबसे पहले। और साथ में आप हमें इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और ट्विटर में फॉलो कर सकते हैं, कुछ ना कुछ वहाँ पर अपडेट देते रहता हूँ स्टॉक मार्केट के बारे में, तो वहाँ भी पक्का चेकआउट कर लेना। तो दोस्तों, लगातार लोग मेरे से Reliance power, R power share की लेटेस्ट न्यूज़ और जानना चाहते हैं कि मेरा क्या व्यू है इस स्टॉक के बारे में। तो दोस्तों डेफिनेटली शेयर करूंगा इस स्टॉक के बारे में, reliance power की लेटेस्ट न्यूज़, साथ में आ, शेयर करूंगा मेरा खुद का चार्ट व्यू कि मेरा चार्ट और प्राइस एक्शन क्या बोलता है कि स्टॉक को आपको होल्ड करना चाहिए या एग्जिट करना चाहिए या आपको बाय करना चाहिए। तो डेफिनेटली वीडियो को अंत तक देख के जाना ताकि आप समझ सको कि आपको इस स्टॉक में क्या करना चाहिए। और साथ में दोस्तों थोड़ा सा स्टॉक के बारे में थोड़ा सा ज्ञान दे देता हूँ। स्टॉक का रियल वैल्यू 42 है एक वेबसाइट के अकॉर्डिंग। ये क्यों निकाला गया है दोस्तों? क्योंकि कंपनी ने लास्ट दो क्वार्टर्स में प्रॉफिट दिए हैं। जी हाँ दोस्तों, लास्ट दो क्वार्टर में कंपनी ने प्रॉफिट शेयर किए हैं। तो डेफिनेटली वीडियो को अंत तक देख लेना अगर आपके पास ये reliance power का पेनी स्टॉक है। तो स्टार्ट करते हैं एनालिसिस। और दोस्तों अगर एनालिसिस पसंद आएगी तो लाइक कर देना, शेयर कर देना फेसबुक में, ठीक है। फेसबुक में अगर शेयर करोगे तो कल हमारी क्लास होने वाली है संडे को, ताकि मैं आपको उस क्लास का लिंक प्रोवाइड करा सकूं, ठीक है। तो हर संडे हमने एक क्लास रखने का वादा रखा है, तो डेफिनेटली अगर आप पार्टिसिपेट करना चाहते हो तो भैया मोस्ट welcome है आपका। इस वीडियो को शेयर कर देना, आपको उस क्लास का लिंक मैं इंस्टाग्राम आईडी में दे दूंगा, हमारा इंस्टाग्राम का हैंडल नीचे आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं Reliance Power Ltd का चार्ट। चार्ट मतलब गूगल में आजकल कामकाज कैसे हो रहा है। तो दोस्तों आप देख सकते हो ऑलमोस्ट फाइव परसेंट के आसपास फ्राइडे को इसने क्लोजिंग करी, एक पॉजिटिव क्लोजिंग के साथ स्टॉक ऊपर गया है। अगर बात करते हैं स्टॉक का एक मंथ का चार्ट, तो एक मंथ का चार्ट हमें ये प्रयास कर रहा है कहने का कि स्टॉक एक टाइट रेंज में ट्रेड कर रहा है, तो डेफिनेटली जहां स्टॉक का ब्रेकआउट होगा स्टॉक वहां जा सकता है। अगर बात करते हैं सिक्स मंथ का चार्ट, तो सिक्स मंथ का चार्ट हमें कह रहा है स्टॉक एक अच्छा अप ट्रेंड की तरफ है, ठीक है। दो रुपये पैंतालीस पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा था और आज की डेट में साढ़े चार रुपये और पाँच रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। अगर साल भर का चार्ट हम देखते हैं तो साल भर का चार्ट में हमें यही कह रहा है कि स्टॉक अप ट्रेंड में है, तो मतलब एक साल का चार्ट तो हमें कह रहा है अप ट्रेंड में। अगर बात करते हैं पाँच साल का चार्ट, तो दोस्तों पाँच साल का चार्ट हमें कह रहा है स्टॉक एक बड़े डाउन, डाउन ट्रेंड में है, ठीक है। तो डेफिनेटली स्टॉक यहाँ का इस रजिस्टेंस ले सकता है, छः रुपये का इसका रजिस्टेंस एरिया है। और दोस्तों उसका जो नेक्स्ट रजिस्टेंस है वो अभी आपको चार्ट के साथ दिखाता हूँ। अगर स्टॉक ऊपर जा सकता है तो छः रुपये तक लास्ट जा सकता है, ये चार्ट हमें कहने का प्रयास कर रहा है। लेकिन दोस्तों स्टॉक में अभी कुछ लेटेस्ट एक खबर भी आई है और स्टॉक में एक लेटेस्ट चार्ट पैटर्न भी बन रहा है, तो डेफिनेटली एक बार वो पैटर्न देख के चले आना। जिस हिसाब से मुझे लगता है स्टॉक को अभी आपको बाय नहीं करना चाहिए। अगर आपको थोड़ा नीचे मिलता है तो डेफिनेटली आप स्टॉक में पोजीशन बना सकते हो, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक मैं नहीं बोलूँगा कि अच्छा है। लॉन्ग टर्म के लिए मेरे हिसाब से स्टॉक अच्छा नहीं है। बाकी अगर आपको अच्छा लगता है तो डेफिनेटली आप इन्वेस्ट करके होल्ड कर सकते हो। तो हम लेके चलता हूँ स्टॉक की rpower के लेटेस्ट न्यूज़ की तरफ, आजकल क्या स्टॉक की न्यूज़ चल रही है, तो देख लीजिए एक बार न्यूज़। दोस्तों मैंने बीएसई में कंपनी के बारे में खोल रखा है, मैं आपको लेटेस्ट न्यूज़ दिखाता हूँ स्टॉक की, rpower के लेटेस्ट न्यूज़। तो आप देख सकते हो, आप देख सकते हो कंपनी ने अनाउंसमेंट कर रखी है। दोस्तों सबसे अच्छी अनाउंसमेंट स्टॉक में क्या निकल के आती है, शेयर होल्डिंग पैटर्न रिवील किया है कंपनी ने। पंद्रह अप्रैल की एक न्यूज़ है, पंद्रह अप्रैल को कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न रिवील किए गए हैं दिसंबर क्वार्टर के, ठीक है। तो देख लेते हैं कि इसमें क्या चेंजेस हुए, क्या चेंजेस नहीं हुए। तो दोस्तों मैंने शेयर होल्डिंग पैटर्न खोल दिया कंपनी के। दोस्तों आप ध्यान से देखोगे तो दिसंबर में मालिकों की होल्डिंग नौ परसेंट के आसपास थी, जो मार्च में सेम है। तो मतलब कंपनी के शेयर प्राइस में कुछ मतलब प्रमोटर की होल्डिंग ना तो बढ़ी है ना तो कमी हुई है, मतलब कांस्टेंट है, मतलब हमें स्टॉक में कुछ नहीं करना चाहिए। लेकिन अगर दोस्तों ध्यान से देखोगे तो सितंबर में जो मालिकों की होल्डिंग थी सोलह परसेंट के आसपास थी और दिसंबर में आते आते नौ परसेंट हो गई। तो हमें ये एक साइन दे रहा है कि लगातार प्रमोटर अपनी होल्डिंग स्टॉक से बेच रहे हैं। और दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे तो स्टॉक की जो होल्डिंग है कौन बाय कर रहा है, आपके पब्लिक। 84 परसेंट के आसपास होल्डिंग थी और आज की डेट में 91 परसेंट के आसपास पब्लिक के पास पूरा का पूरा माल है। तो कहने का मतलब है कि स्टॉक के जो मालिक है वो लगातार अपनी होल्डिंग स्टॉक से बेच रहे हैं। मतलब 100 परसेंट और 80 परसेंट के आसपास उनकी होल्डिंग थी पहले, मान लीजिए 50 परसेंट के आसपास, और आज की डेट में मात्र 9 परसेंट के आसपास होल्डिंग है। इसका मतलब ये निकल के आता है कि भाई मालिक लगातार स्टॉक का अपना पैसा स्टॉक से हाथ खींच रहे हैं और तब भी स्टॉक ऊपर जा रहा है। इसका मतलब स्टॉक में डेफिनेटली कुछ ना कुछ घोल चल रहा है और घोल ये चल रहा है दोस्तों ताकि स्टॉक का प्राइस अगर ऊपर जाएगा तभी तो हमारे रिटेल उसमें अट्रैक्टिव होंगे, मतलब उसकी तरफ फंसेंगे, ठीक है ना। जब तक मीठा नहीं लगेगा कहीं तो मधुमक्खी आपको नहीं दिखेगी। तो वही बात है, बहुत सिंपल है दोस्तों। स्टॉक में आपको फंसाया जा रहा है, क्या दिखा के स्टॉक लगातार ऊपर जा रहा है, आप स्टॉक को बाय कर लो। एक अच्छी खबरें स्टॉक में आने लगी है। अच्छी खबरें क्या आ रही है स्टॉक में, तो लगातार क्वार्टर्स में कंपनी ने अच्छे प्रॉफिट दिए, ये एक अच्छी खबर है। इस वजह से स्टॉक लगातार ऊपर जा रहा है और हमें ऐसे दिखाया जा रहा है कि कंपनी अच्छी हो रही है, ठीक है। बाहर से हमें ऐसे दिखाया जा रहा है लेकिन इंटरनल कंपनी में कुछ सुधार नहीं हो रहे हैं। तो डेफिनेटली भाई अगर आप प्लानिंग कर रहे हो स्टॉक को इन्वेस्ट करने के लिए तो भैया भूल कर भी स्टॉक में बड़ी कैपिटल इन्वेस्ट मत कर लेना, अदरवाइज़ आप बहुत बुरी तरीके से स्टॉक में फंस सकते हो, ठीक है। तो मेरा तो ये मानना है। बाकी दोस्तों आप देख सकते हो प्रमोटर की जो होल्डिंग है ऑलमोस्ट प्लेज है 21% के आसपास। तो डेफिनेटली भैया अगर आप प्लानिंग कर रहे हो स्टॉक को बाय मत करना। मैं आपको दिखाता हूँ स्टॉक को बाय क्यों नहीं करना, चार्ट भी दिखाता हूँ स्टॉक का। दोस्तों ये थी आपके rpower के लेटेस्ट न्यूज़। बाकी स्टॉक में अभी कोई खबर ऐसे आउट नहीं हुई है जो मुझे आपके साथ शेयर करनी चाहिए, इसमें यही खबर थी तो मैंने आपके साथ शेयर कर दी। अब आपको लेके चलता हूँ स्टॉक के रिलायंस पावर के लिमिटेड के लेटेस्ट चार्ट भी। दोस्तों आप देख सकते हो स्क्रीन में rpower का मैंने चार्ट खोल रखा है और मैंने, अब मुझे याद है लास्ट वीडियो मैंने स्टॉक के बारे में बनाया था तो मैंने बहुत क्लियर कहा था स्टॉक को बाय नहीं करना है और तब से स्टॉक आपका ऊपर ही जा रहा है, ठीक है। तो मतलब हम गलत हो गए उस समय और मैंने क्यों कहा था आपको बता देता हूँ। दोस्तों देख सकते हो यहाँ पर आपको एक रजिस्टेंस एरिया दिख रहा होगा, ठीक है। एक रजिस्टेंस टेस्ट किया, दो बार किया और दोस्तों देख सकते हो दोबारा से इसने रजिस्टेंस टेस्ट करके स्टॉक दोबारा नीचे आ रहा है। तो डेफिनेटली भाई अगर आपको स्टॉक को बाय करने की ज़्यादा चुल मच रही है तो मैं बोलूँगा आप स्टॉक को बाय मत करो, तब तक बाय मत करो जब तक ये ये देख सकते हो आप पाँच रुपये के आसपास दोबारा रजिस्ट्रेशन लिया है। अगर आप ध्यान से देखोगे, मैं जूम कर देता हूँ, ठीक है, ये रजिस्टेंस एरिया पाँच रुपये हमारा, ये दोस्तों नीचे गिरा और दोबारा रजिस्टेंस लेके नीचे जा रहा है। और डेफिनेटली मुझे लगता है दोबारा इसको रजिस्टेंस लेके पाँच रुपये के आसपास दोबारा नीचे गिर सकता है। तो अगर आपको स्टॉक को बाय करना है, चुल अगर मच रही है ज़्यादा बाय करने की, तो मेरा मानना है स्टॉक को आप बाय करो साढ़े तीन और चार रुपये के लेवल्स में, उससे पहले मत करना, क्योंकि दोस्तों देख सकते हो एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ, ठीक है, ये ट्रेंड यहाँ सपोर्ट ले सकता है, ठीक है दोस्तों। ये जो सपोर्ट होगा टेक्निकल बाउंस होगा। अगर आप बाय करोगे तो जल्दी से जल्दी दस पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट बुक करना और एग्जिट मार देना। लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक तो मैं अभी भी बोलूँगा होल्ड मत करना, जितना मर्जी कंपनी के प्रॉफिट अच्छे आ जाए, जितना मर्जी वेबसाइट्स बोल दे कि आपको कंपनी अच्छी हो रही है फाइनेंशियली, आप स्टॉक में इन्वेस्ट करो, मत करना, क्योंकि दोस्तों मालिक लगातार स्टॉक से एग्जिट हो रहे हैं, आपके एफ I I और डी I लगातार स्टॉक से एग्जिट हो रहे हैं, तो आप क्यों स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करोगे, मुझे समझ नहीं आता। अगर आपको समझ आता तो आप मुझे बता सकते हो कि आप क्यों कर रहे हो, ठीक है। तो आप देख सकते हो ये स्क्रीनर डॉट इन एक वेबसाइट है, मैंने इसका, इसका पूरा डेटा खोल रखा है, फंडामेंटल एनालिसिस एक बार कर लेते हैं। N S C B S E दोनों में लिस्टेड कंपनी है, तेरह सौ अठारह करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है। और दोस्तों देख सकते हो जो प्राइस चल रहा है पाँच रुपये अड़सठ पैसे। और दोस्तों देख सकते हो जो बुक वैल्यू मैंने आपको दिखाया है बयालीस रुपये की रियल वैल्यू, दोस्तों बुक वैल्यू के हिसाब से फोर्टी टू रुपये इसकी प्राइस मापा जा रहा है। और दोस्तों ये कैसे निकाला गया है, बहुत सिंपल है। अगर आप इसका अर्निंग पर शेयर देखोगे, लास्ट दो क्वार्टर में कंपनी का अर्निंग पर शेयर बढ़ा है, उस वजह से इसके जो इसका अभी प्राइस चला स्टॉक का और जो कंपनी के प्रॉफिट आए, उस वजह से ये जो अर्निंग पर शेयर आपको बोल सकते हो जो इसका बुक वैल्यू काफ़ी इंक्रीज़ हो चुका है। और मुझे नहीं लगता दोस्तों इसके बेसिस में आप स्टॉक में इन्वेस्ट करना चाहिए आपको, ठीक है, क्योंकि दोस्तों देखिए मैंने आपको बताया ना, चार्ट उसका मुझे कह रहा है नेगेटिव नीचे गिरेगा, और प्रमोटर होल्डिंग मुझे कह रही है नीचे गिरेगा, एफ I I D I की होल्डिंग कह रही है नीचे गिरेगा, लेकिन एक चीज़ हमें कह रही है कि स्टॉक ऊपर जाएगा, वो है आपका इसके प्रॉफिट। और प्रॉफिट दोस्तों सिर्फ दो क्वार्टर के निकले, ना कि साल भर के निकले। अगर आप किसी पेनी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो तो आप कम से कम उसके साल भर के प्रॉफिट देखा करो। हाँ दोस्तों, लेकिन एक बात और बोल देना चाहता हूँ, एक रुपये के जो पेनी स्टॉक होते हैं उसमें थोड़ा अलग स्ट्रेटजी हम अप्लाई करते हैं, और जो पाँच रुपये के नीचे स्टॉक्स होते हैं उसमें अलग स्ट्रेटजी अप्लाई करते हैं। तो ध्यान रख लो, किसी भी स्टॉक में आप सेम स्ट्रेटजी अप्लाई करके इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते, ठीक है। आप देख सकते हो स्क्रीन में, मैं आपको दिखा देता हूँ कंपनी के क्वार्टर रिजल्ट्स जून और सितंबर आप देख सकते हो, और दिसंबर भी आपको देखने को मिलेगा। आप सिर्फ नेट प्रॉफिट में आओ दोस्तों, आप देख सकते हो कंपनी को 106 करोड़ का सितंबर में प्रॉफिट हुआ है, और उसके बाद 52 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट हुआ है दिसंबर में। सिर्फ ये दो प्रॉफिट के वजह से स्टॉक लगातार आपको लग रहा है कि ऊपर जा सकता है। मुझे तो नहीं लगता कि भैया ये ऊपर जाएगा, क्योंकि भैया ईयर और ईयर बेसिस में, मतलब ईयरली बेसिस में कंपनी प्रॉफिटेबल नहीं है। तो कम से कम एक साल का प्रॉफिट आने का वेट कर सकते हो आप। अगर वो अच्छे आ जाते हैं तो डेफिनेटली आप स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, ठीक है। तो भाई मुझे तो नहीं लगता कि स्टॉक में आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए करंट मार्केट प्राइस में। अगर आपको नीचे मिलता है तो आप डेफिनेटली एक छोटे छोटे मोटे ट्रेडिंग मूव्स के लिए कर सकते हो। दोस्तों आप देख सकते हो कंपनी का जो रिजर्व है लगातार कम हो रहा है, ठीक है। अठारह हज़ार करोड़ के आसपास था, आज के डेट में नौ हज़ार करोड़ के आसपास रह चुका है। कंपनी का डेट थोड़ा रिड्यूस हुआ है, बहुत अच्छी बात है। इकतीस हज़ार करोड़ के आसपास था जो बाईस हज़ार करोड़ के आसपास रह चुका है। लेकिन दोस्तों डेट रिड्यूस हुआ है, इसका मतलब ये नहीं कि कंपनी ने बहुत सा डेट रिड्यूस कर दिया, नहीं, कंपनी का जो डेट है अभी भी तीस हज़ार करोड़ का, ऑलमोस्ट बाईस हज़ार करोड़ का डेट है, जो काफ़ी बड़ा नंबर होता है। इसके ऊपर इंटरेस्ट लगाओगे तो भैया बहुत बड़ा इंटरेस्ट निकल के आता है। अब मैं आपको दिखाता हूँ मैं क्या बोल रहा था शेयर होल्डिंग पैटर्न। जी हाँ दोस्तों, देख सकते हो ऑलमोस्ट सेवेंटी फाइव परसेंट के आसपास होल्डिंग थी जून दो हज़ार अठारह के आसपास, और लगातार मालिक अपनी होल्डिंग बेच क्यों रहे हैं दोस्तों, देख सकते हो लगातार बेच रहे हैं। और इन्होंने जो बेचा है ऑलमोस्ट दिसंबर तक इन्होंने अपनी होल्डिंग बेची है, मात्र मार्च के महीने में इन्होंने होल्डिंग नहीं बेची है और नाइन परसेंट के आसपास होल्डिंग रह चुकी है। दोस्तों देख सकते हो साथ में आपके एफ I I वो भी अपनी होल्डिंग लगातार स्टॉक से निकाल रहे हैं, कभी बढ़ाते कभी घटाते, लेकिन अंत में उन्होंने स्टॉक से अपना माल बेचा ही है। और साथ में दोस्तों देख सकते हो डी I भी लगातार अपना हाथ स्टॉक से खींच रहे हैं। और इस स्टॉक को बाय कौन कर रहा है, आपके पब्लिक। देख सकते हो दोस्तों लगातार होल्डिंग बढ़ रही है, ठीक है। पहले होल्डिंग मात्र चौदह परसेंट के आसपास थी, ठीक है, और आज के रेट में नाइन्टी सॉरी एट्टी फोर परसेंट के आसपास माल है, किसके पास, पब्लिक के पास। तो दोस्तों पब्लिक का मतलब यहाँ रिटेल है। और बहुत से लोग मुझे बोलते हैं सर हम पब्लिक हमेशा मरते फंसते हैं। दोस्तों इसका रीज़न ये है कि आप कभी एनालिसिस करते ही नहीं हो। अगर आप सिंपल शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लो स्टॉक का, तो आप कभी स्टॉक में फंसोगे नहीं। जब भी किसी स्टॉक में शेयर होल्डिंग पैटर्न कम हो रहा है तो आप स्टॉक से एग्जिट मार दो, अगर बढ़ रहा है तो आप स्टॉक में बने रह सकते हो। बहुत सिंपल सा लॉजिक है, इस सिंपल सा लॉजिक को आप दूसरे स्टॉक्स में अप्लाई करके देखो, डेफिनेटली पैसा बनेगा, ठीक है। तो भाई डेफिनेटली स्टॉक में आपको इन्वेस्टमेंट नहीं करना है रिलायंस पावर में। तो ये था मेरा रिलायंस पावर का शेयर प्राइस टुडे और साथ में लेटेस्ट न्यूज़ जो मैंने आपको अपडेट कर दी है। इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न रिवील हुआ है मार्च एंडेड का, जिसमें कोई चेंजेस नहीं हुए हैं। तो डेफिनेटली भाई स्टॉक को आप इग्नोर कर सकते हो, स्टॉक को बाय नहीं करना है, ठीक है। अगर बाय करना चाहते हो, बहुत ज़्यादा चुल है तो छोटी मोटी अमाउंट लगा के भूल सकते हो, ज़्यादा बड़ा अमाउंट इन्वेस्टमेंट मत करना। चलो बाय बाय।